उत्रपरदेश की राजधानी लखनों में CAA विरोधी परदर्शनों के दौरान हिंसा हुई थी उत्रपरदेश सरकार ने हिंसा भढ़काने के कुछ अरोपियों की तश्वीर वाले पोस्टर लगवा दिये थे इस पर अब इलाहबाद हाई कोट ने इन पोस्टरों को हटवाने का अदेश दिये हैं हाई कोट के चीफ चस्टिस कोविंद माथुर और रमेज सिना की बेंच ने लखनों में CAA विरोधी परदर्शनों में संपत्ति को नुकसान पहुचाने के अरोपियों की सड़क किनारे लगी फोटो वाले पोस्टर ततकाल हटाने का अदेश दिये हैं साथ ही 16 मार्च को अनुपालन रिपोर्ट के साथ हल्फनामा धाकिल करने के भी निर्देश दिये हैं इस फैसली की जानकरी हाई कोट में केस लड़ रहे हैं वकीलों ने दी केवल उपद्रवियों के मौरल को डाउन करने के लिए ऐसा किया इसी कारवाई की है जिस पर कोट ने आदेश रक्षित कर लिया था आज मानी मुक्री ने आदीश गविंद मातुर चाहब और अमेर्शिना साहब की पीट ने दो बज़े जड़मिन अपना सुनाया है परशाशन के और से कहा गया कि हिंसा फैलाने वाले सबी देमेदार लोगों को लखनव में पोस्टर बैनर लगाए गए है सभी एरोपियों की संपती भी कुर्ख की जाएगी चोराहों पर ये पोस्टर इसले लगवाए गए ताकि हिंसा तोड़ फोड और सरकारी संपती को नुकसान पहुचाने वाले लोग बेनकाब हो सके इस तलील पर हाई कोट ने कहा कि सडकों पर किसे भी नागरिक का पोस्टर लगाया जाना नागरिकों के समान निज्टा और उनकी सब्तंतरता के खिलाफ है पब्लिक प्लेश पर संबदत व्यक्ति के अनुमती बिना उसका फोटो या पोस्टर लगाना गैर कानूनी है ये निज्टा के अधिकार का भी लंगन है इस पर थेटर का लगा दीपकबीर ने अप सरकार के खिलाफ रोश प्रक्टाया लेकिन यह नाइतिक जीत है और नाइतिक जीत इस समय लिए बहुत जरूरी है क्योंकि लोग जिस तरह से सरकार और बाकी लोग परसप्शन बना रहे हैं उसको कोट ने भारत के समिधान के आधार पे जिस तरह से रोका है उसने नाइतिक जीत हमें हासिल कराई है कि हम नहीं है उन्होंने ना कोई दंगा किया ना कोई आज़नी करी है कम से कम मैं अपनी लेता हूं अपने तीन-चार साथियों को जिनको मैं जाता लेता हूं कि अगर एक भी एविडेंस होता उनके खिलाफ तो हम खुदी सरेंडर कर देते हैं पर उसके बाद आपने मुकदमे दर्स कराया आपने जेले भेजा आपने पिटाई कराई आपने अटेम टू मर्डर का केस लगाया और उसके बाद आपने रिकवरी करी और रिकवरी करने के बाद हमको पताने को जाए पूरे शहर में डिडोरा पीटा यह तरीके का जो डर और खौफ पैदा कर रहे थे इसे प्रिशासनिक चूख ती, अगर यह साजिश नहीं ती प्रिशासन की तो प्रिशासन को भी बिना चिड़ह या बिना इससे तमाचा और इस्वारे लेने की वजाए हम यह नहीं कहते हैं सोचना चाहिए कहिए यह वो भी तो गलत राएं पर्शक्षन नहीं बना रहा है जो होडिंग सरकार ने लगाए उसमें C.E. हिंसा के दोरान सार्वजनिक और नीजी संपतियों को खोए नकसान का विवरण है। उलेखनिये है कि पुलिस ने नागरिक्ता संचोधन कानून के खिलाफ पिछले साल दिसंबर में किये गए विरोत फरतर्शन के दोरान हिंसा में आरोपियों को पहचान कर पूरे लखनों में उनकी कई पोस्ट लगाए हैं। बोलस ने करीब 50 लोगों की पहचान कथित उपरवदियों के तौर पर की है और उन्हें नोटिस जारी किये हैं। इसमें समाज सेवियों और अरजनितिक सदाफ चफर, वकील मौमत छोयब, ठे 19 दिसंबर को राजधानी में CAA के विरोध में लगपक 10,000 लोग सड़कों पर उतरे थे। इस दोरान बड़े पैमाने पर तोड़ फोर आग जनी भी हुई थी। इस पर मुखमत्री योगी ने कहा था कि संपतियों को नुकसान पहुंचने वाले को पक्षा नहीं जाएगा पोस्टर में आरोपियों के नाम, फोटो और अवस्य पतों का उलेक है। इसके परमान सवरूप नामजद लोग अपनी सुरक्षा को लेकर अशंकत हैं। पुलिस पर शाशन द्वारा लगाए गए इस मामले को लेकर पूरव IPS अधिकारी, S.R. दारपूरी का कहना है कि ऐस If you like our channel, please subscribe and to get notifications about news, please click the bell icon.